अगर आप जस्ट Copy Paste करके 1500 से 2000 रुपये कमाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है। अगर आपके पास कोई स्किल नहीं है, आपको कंप्यूटर पे कोई काम नहीं आता, आपके पास कोई क्वालिफ़िकेशन नहीं है, कोई एजुकेशन नहीं है, कोई एक्सपीरियंस नहीं है, कोई मसले वाली बात नहीं है, आज मैं आपके लिए ऐसा प्लेटफॉर्म लेकर आया हूँ कि जिससे आप ऑनलाइन Copy Paste करके 1500 से 2000 रुपये ईज़िली आराम से कमा सकते हैं। जस्ट आपको 5 से 10 मिनट काम करना होगा। तो अब ये कैसे होगा, किस प्लेटफॉर्म से होगा, हमें क्या Copy Paste करना होगा, कैसे करना होगा, ये सब आज की वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। अस्सलाम वालेकुम एंड welcome to INFOTECH। मैं हूं शयान सिद्दीकी और मैं आज आप लोगों के लिए ऐसी ज़बरदस्त सोर्स लेकर आया हूं जिससे आप जस्ट 5 से 10 मिनट काम करके आराम से 1500 से 2000 रुपये ईज़िली कमा सकते हैं। और अगर आप इस सोर्स पे, मेरी बताई गई सोर्स पे ज़्यादा मेहनत करते हैं, काम करते हैं, टाइम स्पेंड करते हैं, तो आप इससे ज़्यादा भी अमाउंट कमा सकते हैं। आप अच्छा खासा अमाउंट कमा सकते हैं जितना कोई एक पर्सन जॉब करके कमाता है। तो ये वीडियो उन लोगों के लिए होने वाली है जो कमेंट करके मुझे कहते हैं कि सर हमारे पास कोई स्किल नहीं, हमारे पास कोई एक्सपीरियंस नहीं, हमारे पास इतनी क्वालिफ़िकेशन नहीं या हमारी इतनी एजुकेशन नहीं कि हम ये काम कर सकें या कोई जॉब कर सकें। तो काइंडली आप हमें कुछ ऐसा वे बताएं, ऐसी सोर्स बताएं जिससे हम आराम से कुछ ना कुछ काम करके पैसे कमा सकें, यहाँ तक कि अपना जेब खर्च निकाल सकें। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आप इस वेबसाइट पे मेहनत करते हैं, टाइम ज़्यादा देते हैं और काम करते हैं, तो आप इस वेबसाइट से अच्छा खासा अमाउंट कमा सकते हैं आराम से। जस्ट आपको कॉपी और पेस्ट करना है, बस, कोई और लंबा चौड़ा काम नहीं करना। अब ये कैसे करना है, इसके लिए आपको वीडियो एंड तक देखनी होगी और सारे स्टेप्स गौर से सुकून से देखिएगा और बाद में फिर उसे इम्प्लीमेंट कीजिएगा। पहले आप सुकून से देखें कि कितने स्टेप्स हो रहे हैं, किस स्टेप में क्या हो रहा है, कैसे काम हो रहा है, किस तरह से हो रहा है, या हमें कॉपी कहाँ से करना होगा, पेस्ट कहाँ पे करना होगा, पैसे कैसे मिलेंगे, जॉब कैसे मिलेगी, ये सब आपको इस वीडियो में मैं बताऊंगा। तो चलिए चलते हैं जल्दी से लैपटॉप की स्क्रीन पे।
तो दोस्तों अब मैं आ गया हूँ अपने लैपटॉप की स्क्रीन पे और यहाँ पर मैंने खोल ली है एक वेबसाइट जिसका नेम है steps dot com. ठीक है, मैं स्पेलिंग आपको बता देता हूँ, S T E P E S, steps dot com. अब यहाँ पर आपको क्या जॉब करनी होगी या आपको क्या काम करना होगा वो मैं आपको बता देता हूँ। ठीक है, यहाँ पर आपको जॉब करनी होगी एज आ ट्रांसलेटर और आपको काम करना होगा किसी भी एक डॉक्यूमेंट को, किसी भी डेटा को या किसी भी डिजिटल कंटेंट को, कोई भी चीज़ हो सकती है, असाइनमेंट, नोट्स, किसी भी चीज़ को आपको कन्वर्ट करना होगा एक लैंग्वेज से दूसरी लैंग्वेज में। जी बिल्कुल सही सुना आपने, जस्ट आपका यहाँ पर यही काम होगा कि आप एक लैंग्वेज को दूसरी लैंग्वेज में कन्वर्ट करेंगे। अब बात ये आती है, सवाल ये आता है कि भाई हमें तो या तो उर्दू लैंग्वेज आती है या थोड़ी बहुत इंग्लिश आती है, तो अगर हमें किसी दूसरी लैंग्वेज में कन्वर्ट करना हो तो हम कैसे करेंगे? या बहुत सारे लोग होंगे जिन्हें इंग्लिश भी थोड़ी बहुत नहीं आती होगी, जिसमें से मैं भी एक बंदा हूँ। ठीक है, तो अब हमें क्या करना होगा मैं आपको चलें करके ही दिखा देता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने एक न्यू टैब खोल ली और यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ translate dot Google dot com, enter कर देता हूँ। ठीक है, और यहाँ पर मेरे पास एक वेबसाइट आ जाएगी गूगल ट्रांसलेट, इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद अब यहाँ पर हमारे पास गूगल ट्रांसलेट ओपन हो गया है और यहाँ पे अब हमें ये बताना है कि हमारा डेटा किस लैंग्वेज में और हम कन्वर्ट किस लैंग्वेज में करना चाहते हैं। तो इससे पहले मैं एक वेबसाइट खोल लेता हूँ जहाँ से मैं आपको ट्रांसलेट करके दिखा दूँगा कि आपको ट्रांसलेट बेसिकली कैसे करना है। तो फॉर एग्ज़ाम्पल ये वेबसाइट मैंने ओपन कर ली और यहाँ से मैंने कुछ ये डेटा ले लिया। ठीक है, ये कुछ एक दो पैराग्राफ ले लिए, इसे मैंने किया कॉपी। कॉपी करने के बाद मैं आया गूगल ट्रांसलेटर पे, यहाँ पे मैंने कर दिया इसे पेस्ट। ठीक है, अब ये हमारा डेटा किस में है, ये हमारा डेटा है इंग्लिश लैंग्वेज में। इसे कन्वर्ट किस में करना है, ये अभी हुआ हुआ है पंजाबी में। ठीक है, मैंने कहा मुझे करवाना है इसे उर्दू में, तो मैंने क्या करा, यहाँ पे एक ऑप्शन दिया हुआ है आपको ड्रॉप डाउन का, इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद सेलेक्ट योर लैंग्वेज, बताएं आपकी लैंग्वेज, मतलब आप किस लैंग्वेज में कन्वर्ट करवाना चाह रहे हैं। मैंने कहा मैं चाहता हूँ उर्दू में, तो मैंने उर्दू को सिलेक्ट किया। तो देखें ये जो इंग्लिश का पैरा था ये कन्वर्ट हो गया ईजीली आपकी उर्दू लैंग्वेज के अंदर। ठीक है, ऐसे ही अगर मैं चाहता हूँ फॉर एग्जांपल मुझे इसको करना है रशियन, तो ये इंग्लिश कन्वर्ट हो जाएगी रशियन लैंग्वेज में। या आपका क्लाइंट, आपका जो प्रोजेक्ट होल्डर है, जो वो आपको बोले कि भाई इस लैंग्वेज से इस लैंग्वेज में करना है, वो आप सिंपल आप यहाँ पर आके कर सकते हैं। जैसे मैं इसको अरबिक में करना चाहूँ वो भी मैं यहाँ पे आराम से कर सकता हूँ। ठीक है, और यहाँ पर अगर हम कर्सर लेके जाएँ इस पे तो आपको ये भी डिफाइन हो जाएगा कि किस सेंटेंस को इसने कन्वर्ट किया है अरबी में, वो क्या है। जैसे अगर देख, दिख रहा होगा आपको कि मैं इस सेंटेंस पे कर्सर लेके जाता हूँ, ये ब्लू ब्लू हाईलाइट हो गया और ऐसे ही इंग्लिश के सेक्शन में देखें तो ये जो पैरा का सेंटेंस था, एक ये लाइन थी, ये इसने हाईलाइट कर दी थी। ऐसी मैं इस पे लेके जाता हूँ तो ये मुझे बता देगा कि ये जो लाइन है ये किस इंग्लिश सेंटेंस की अरबिक लाइन है। ठीक है, तो ये हो गया काम कि आप ट्रांसलेट कैसे करेंगे। अब मैं आ जाता हूँ वापस अपनी वेबसाइट पे जो कि है steps डॉट कॉम। अब यहाँ पर एक सवाल और ये आता है और आना भी चाहिए कि भाई यहाँ पर जो काम करवाने आ रहे हैं तो उन्हें क्या गूगल ट्रांसलेटर का नहीं पता, वो ये काम नहीं कर सकते? तो देखें, उनको डेफिनेटली जाहिर सी बात है उन्हें भी पता होगा, लेकिन यहाँ पे जो वर्क होता है, यहाँ पे जो काम आता है वो कंपनीज़ का होता है। तो अब क्या ये कंपनीज़ खुद काम नहीं कर सकती या कोई बंदा नहीं रख लेती, तो ये हमसे क्यों काम करवा रही हैं? तो देखें, अगर बेसिकली फॉर एग्जांपल ये जो ट्रांसलेट करने के लिए इन्होंने हमें दिया है, ये इन्हें मान लेते हैं कि एक महीने में एक या दो या चलें तीन दफ़ा करवाना है, तो अगर ये एक महीने में तीन दफ़ा ट्रांसलेट करवाना चाहती हैं तो ये क्या एक बंदे को एज आ एम्प्लॉय हायर करेंगी जिसे एक महीने की सैलरी देंगी ये जस्ट तीन दिन काम करने के लिए? तो नहीं, ऐसा नहीं होगा। तो जब भी ये कंपनीज़ यहाँ पर इन वेबसाइट्स पर आती हैं कि भाई हमें जो है ये काम करवा के दो, और इन्हें इतनी ज़्यादा इसकी नीड नहीं होती कि जस्ट इन्हें एक महीने में या एक शिपमेंट में, एक प्रोजेक्ट में एक दफ़ा ट्रांसलेट करवाना है, दो दफ़ा करवाना है, तो जब भी ये लोग किसी एक परमानेंट एम्प्लॉय को हायर नहीं करते, तभी ये लोग इन वेबसाइट्स पे आके अपना काम करवाते हैं और पैसे दे देते हैं। ठीक है, तो बात ये हो गई कि जॉब क्या है, कैसे काम करना है, ये हो गया, क्या काम करना है ये भी हो गया, ट्रांसलेट कैसे करना है ये भी हो गया, अब यहाँ पे काम कहाँ से आ रहा है ये भी मैंने आपको बता दिया। अब नेक्स्ट स्टेप क्या है हमारा, यहाँ पर हमें होना है लॉगिन। तो मैं लॉगिन पे क्लिक करता हूँ। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद देखें, अब ये आपसे पूछ रहा है कि भाई आप जो है एज अ कस्टमर लॉगिन होना चाहते हो कि भाई आप यहाँ पर जॉब्स दोगे। नहीं, हम यहाँ पे जॉब देने नहीं आए, हम यहाँ पे जॉब करने आए, मतलब हम यहाँ से पैसे लेने आए। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे काम करेंगे, लॉगिन करेंगे as a translator. Login as a translator पे मैं क्लिक करता हूँ तो मेरे पास कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा कि भाई आप अपनी ईमेल आईडी दो और अपना पासवर्ड दो, लॉगिन कर लो। या अगर आपने लॉगिन नहीं किया हुआ तो आप क्या करेंगे, नॉट साइन अप, कि भाई मैं यहाँ पे साइन अप नहीं हुआ हूँ, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। ठीक है, इस पर क्लिक करने के बाद आपके पास कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा जिसमें लिखा हुआ होगा become a super human translator. ठीक है, तो अभी आपसे कुछ आपके बारे में डिटेल मांग रहा है कि भाई अकाउंट में कि भाई आपका यूज़र नेम क्या होगा यहाँ पे ट्रांसलेटर। तो मैंने कहा फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं रखना चाह रहा हूँ अपना यूज़र नेम शयान सिद्दीकी। ठीक है, तो मैं इसको दे देता हूँ यहाँ पे पासवर्ड।
ठीक है, और इसे मैं दे देता हूँ कंफर्म पासवर्ड। सही, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, अभी मैं पिक्चर कोई नहीं लगा रहा। फर्स्ट नेम, फर्स्ट नेम क्या होगा मेरा, मैंने कहा फर्स्ट नेम होगा मेरा शयान और सेकंड नेम होगा मेरा सिद्दीकी। ठीक है, ईमेल क्या होगी मेरी, मैंने यहाँ पे दे दी अपनी ईमेल। ठीक है, हो गया, सही है। अब आप यहाँ पे जॉब क्या करना चाहते हैं, as a translator, interpreter, voice over या ट्रांसलेटर और इंटरप्रेटर दोनों का काम करना चाहते हैं। मैंने कहा जस्ट मैं अभी फ़िलहाल ट्रांसलेटर का काम करना चाहता हूँ, फिर अगर मैं आगे थोड़ा सा और अपने आप को अपडेट करूँगा देन मैं वॉइस ओवर का काम करूँगा या इंटरप्रेटर का। जस्ट अभी मैं स्टार्टअप ले रहा हूँ ट्रांसलेटर से। ठीक है, देन आप जो है किस लैंग्वेज को किस लैंग्वेज में ट्रांसलेट करेंगे, अब आपको ये बताना है कि यहाँ पे मैंने ले ली फॉर एग्जांपल कि भाई मैं जो है इंग्लिश को कर दूँगा। सही है, इंग्लिश को मैं कर लेता हूँ एग्जाम्पल के तौर पर, उम, उर्दू कर लेते हैं। मैंने कहा मैं इंग्लिश को कर सकता हूँ उर्दू में। ठीक है, सही है। अभी आपसे पूछ रहा है कि आप किस किस इंडस्ट्रीज़ का काम चाह रहे हैं, तो मैंने कहा यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ फॉर एग्जांपल मैं यहाँ से ले लेता हूँ कंप्यूटर की इंडस्ट्री। ठीक है, तो ये आ गई मेरे पास कंप्यूटर। सही है, ओके। अब आ जाते हैं हम नीचे। देन अभी आपसे पूछ रहा है कि भाई आपकी कंट्री क्या है, तो आप यहाँ पर दे देंगे पाकिस्तान। सही है। देन इसको आपको चेक लगाना है, वैसे ये चेक लगा हुआ होगा, नहीं लगा हुआ तो आप यहाँ पे चेक लगा दें। देन आप करेंगे यहाँ पे साइन अप। अब जैसे ही हम साइन अप करते हैं यहाँ पर हमारे पास एक एरर आ गया, वो ये है कि your user name can not include space is must contain either alphabetic character hyphens और एस्की करेक्टर्स, के आपको अपने यूज़र नेम वगैरह में स्पेस नहीं देना। तो मैं इसको रेस करके यहाँ से कर देता हूँ सिर्फ शयान। ठीक है, देन अब हम आगे बढ़ते हैं। अब मैं साइन अप करता हूँ दोबारा। अब मैंने साइन अप करा तो मेरे पास एक और मिस्टेक आई मेरी। अब लिखा हुआ आ रहा है your password must be between eight and sixteen characters. ठीक है, तो मैं थोड़ा सा इसको बढ़ा लेता हूँ, मैंने इसमें कुछ अल्फ़ाबेट्स और ऐड कर दिए। देन मैं अगेन साइन अप करता हूँ। साइन अप करने के बाद अब लिखा हुआ आ रहा है your password must contain a combination of letters and numbers. ठीक है, तो ये कह रहे हैं कि भाई आप अपने पासवर्ड में नंबर्स और अल्फ़ाबेट्स दोनों का कॉम्बिनेशन डालें। मैंने कहा अच्छा भाई ठीक है।
तो यहाँ पे मैंने अपने पासवर्ड को जो है चेंज कर लिया। अब चेक करते हैं, अगर हमारी कोई मिस्टेक नहीं होती तो ये हमें ले जाएगा नेक्स्ट पेज पे, देखते हैं। अच्छा भाई, अब आ रहा है कि भाई your password must contain at least one upper case and one lower case letter, के आपके पासवर्ड के अंदर अपर केस भी होना चाहिए और लोअर केस भी होना चाहिए। ठीक है, चेंज कर लेते हैं। ठीक है, ऐसे ही मैं इसको कंफर्म पासवर्ड कर देता हूँ। देन अब करते हैं हम साइन अप कि अब हमारी कोई मिस्टेक है या हम बिल्कुल सही हैं। तो अब मुझे लग रहा है कि हमारी कोई भी मिस्टेक नहीं है और मिस्टेक नहीं होगी, तो हम आ जाएंगे नेक्स्ट पेज पे जो कि हम आ चुके हैं। ठीक है, अब ये मुझसे बोल रहा है कि भाई मैं इसको सेव कर लूँ या नेवर कर लूँ, तो मैंने कहा भाई ठीक है पासवर्ड और आप यूज़र नेम सेव कर लो, ताकि जब मैं दोबारा लॉगिन हूँ तो ये मुझसे पासवर्ड और यूज़र नेम ना मांगे, ऑटो फिल हो जाए वो। ठीक है, तो ये जो मैंने मिस्टेक्स आपके सामने की थी वो मैंने ख़ुद जानबूझ के की थी ताकि मैं आपको ये दिखा सकूं कि बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं कि सर हमारे पास ये इशू आ रहा है, हमारा यूज़र नेम ये आ रहा है, या हमारी ईमेल सही नहीं हो रही, या ये मसला आ रहा है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं आपको ख़ुद गलतियां करके दिखाऊं जिससे आप लोग ये सीखें कि आपको पासवर्ड कैसे देना है, ईमेल कैसे देनी है, आपको अपना यूज़र नेम कैसे रखना है, या ये सारी चीज़ें आपको कैसे करनी है। मैंने जानबूझ के ख़ुद किया था ताकि आपकी लर्निंग हो सके, क्योंकि मैं पहले ही इस वेबसाइट पे विज़िट कर चुका हूँ, अकाउंट बना चुका हूँ, इस पर रिसर्च कर चुका हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहता मैं आपके लिए कोई ऐसा कंटेंट लेकर आऊँ, ऐसी सोर्स लेकर आऊँ, ऐसी वेबसाइट लेकर आऊँ जो आपका टाइम वेस्ट करे या जिस पे आपको बिल्कुल ट्रस्ट ना हो और आपको उससे ना कुछ हासिल हो ना वसूल हो। तो इसीलिए मैं कोशिश करता हूँ पहले कंटेंट ढूंढता हूँ, उस पर रिसर्च करता हूँ, उसे चेक करता हूँ ख़ुद करके कि ये मुझे आपको बताना चाहिए या नहीं बताना चाहिए, क्या ये ट्रस्टेड है या ये फेक है। पहले मैं ख़ुद चेक करता हूँ, ख़ुद काम करता हूँ, ख़ुद अर्निंग करता हूँ, देन मैं आप लोगों के लिए कंटेंट लेकर आता हूँ। अच्छा, अभी हमसे बोला जा रहा है कि भाई look like you have to active jobs right now, search job. Click करता हूँ मैं इस पर कि आप जॉब सर्च करें। तो देखें यहाँ पर मेरे पास एक जॉब ऑलरेडी आई हुई है, ये ट्रांसलेट की, इसमें ये आपको डिस्क्रिप्शन आपको पूरा दिया हुआ है। अब यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं, इनको डिस्कस कर लेते हैं। ठीक है, तो ये मुझसे बोल रहा है कि भाई आप अपनी लैंग्वेजेस बताएं, तो मैंने कहा भाई मैं इंग्लिश से उर्दू में ट्रांसलेट कर सकता हूँ, ऑल इंडस्ट्रीज़ रख रहा हूँ मैं, ऑल सर्विसेज टाइप रख रहा हूँ मैं। ठीक है, डेट यहाँ से आप चूज़ कर सकते हैं या वर्ड्स आप चूज़ कर सकते हैं कि मिनिमम मैक्सिमम कितने हों, आप प्रोजेक्ट नंबर दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पे जस्ट कर सकता कर देता हूँ गो। जैसे ही मैंने गो पे क्लिक करा तो मेरे पास बेसिकली देखें एक जॉब पहले से आ रही थी, वो अभी भी आ रही है जो कि ये जॉब है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये हो चुकी है टेकन, ये ऑलरेडी कोई कर चुका है।
टू पॉइंट फिफ्टी डॉलर्स में। जस्ट आपको करना ये होगा, जितनी एक्टिव जॉब्स होंगी होंगी यहाँ पे आपके पास, जब आप लॉगिन होते रहेंगे पाँच मिनट बाद, दस मिनट बाद, एक घंटे बाद आप चेक करते रहें, रिफ़्रेश करते रहें, यहाँ पे विज़िट करते रहें, यहाँ पे जॉब्स आती रहती हैं। तो जस्ट आपको करना यह है कि एक्सेप्ट कर लेना है, फिर आपको यहाँ से डेटा को उठा के गूगल ट्रांसलेटर पे डालना है, वहाँ से उनकी बोली गई लैंग्वेज में, मतलब जिस लैंग्वेज में उन्होंने कहा है कि भाई इसमें ट्रांसलेट करके दें, आप उस लैंग्वेज को उस लैंग्वेज में ट्रांसलेट करके दे दें और जस्ट यहाँ पे पुट करवा दें। तो ये आपके जो पैसे हैं ये आपके वॉलेट में आ जाएंगे यहाँ पे, ठीक है। अब मैं चला जाता हूँ यहाँ पे माय वॉलेट में। अभी देखें मेरे पास यहाँ पे कोई भी अर्निंग नहीं है। तो अब यहाँ पे मुझे करना है विड्रॉ। तो विड्रॉ मैं कैसे कर सकता हूँ? सिंपल विड्रॉ पे क्लिक करूँगा। विड्रॉ पे क्लिक करने के बाद मैं यहाँ से किस से विड्रॉ करवाना चाहता हूँ, पेपाल से तो हम नहीं कर सकते, अली पे से भी नहीं कर सकते, हम पेनियर से कर सकते हैं। तो हम यहाँ से इसको सिलेक्ट कर लेंगे। इसको सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हम अपना अमाउंट लिखेंगे और यहाँ पर हम लिख देंगे अपनी पेनियर की ईमेल, उसका जो अकाउंट है वो लिख देंगे और सबमिट करवा देंगे और हमारे जो पैसे होंगे वो हमारे पेनियर के अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएंगे।
तो ये थी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको एक ऐसा सोर्स ऑफ इनकम शेयर किया है जिसमें आप पाँच से दस मिनट काम करके अच्छा खासा अमाउंट कमा सकते हैं। और अगर आप इस पे इम्प्लीमेंटेशन करते हैं और इस वेबसाइट पे काम करते हैं, मेहनत करते हैं, तो आप इंशाअल्लाह ज़रूर कामयाब होंगे। और जैसे मैंने यहाँ पे सिर्फ दो तीन लैंग्वेजेस पे काम किया, तो इसी तरह से आप अपनी लैंग्वेजेस बढ़ा सकते हैं। मैंने एज अ यहाँ पे ट्रांसलेटर काम किया, तो आप एज अ इंटरप्रेटर या एज अ वॉइस ओवर भी काम कर सकते हैं और पैसे कमा सकते हैं। तो कमेंट करके मुझे अपना फीडबैक लाजमी दीजिएगा कि आपको ये सोर्स ऑफ इनकम, ये वेबसाइट कैसी लगी, या आपने इस पे काम करके कितने पैसे कमाए, या अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी इशू हो किसी भी चीज़ से रिलेटेड, तो आप मुझे कमेंट करिएगा। मैं इंशाअल्लाह कोशिश करूँगा कि मैं उस चीज़ पे, उस प्रॉब्लम पे, उस इशू पे जल्द से जल्द कोशिश करके वीडियो बना सकूँ। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, नए सोर्स ऑफ इनकम के साथ। जब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।